तो ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी इसकी ग्रेवी बन के तैयार हुई है। तो उसके बाद हम पनीर डाल के इसे अच्छे से मिला लेंगे। बिल्कुल झटपट बन के तैयार है ये बिल्कुल पनीर की सब्ज़ी हमारी।
हेलो फ्रेंड्स, मैं राजीव और राजीव के चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएँगे सिंपल तरीके से पनीर की सब्ज़ी। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं।
तो इस रेसिपी के लिए फ्रेंड्स हमने लगभग 300 ग्राम के आसपास पनीर लिया है, अपने घर का पनीर है। तो इसे कट करके इसे हम पहले तल लेंगे पनीर को। आप चाहे तो बगैर तले भी बना सकते हैं, आपको जैसा खाना पसंद हो। तो हम यहाँ पे हल्का इसे तल लेंगे। तो ये देखिए हमारा इसका कलर भी चेंज हो गया हल्का। अब हम इसे निकाल लेंगे। आप चाहे तो और डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो हमारा पनीर फ्राई हो गया है। तो अब हम नेक्स्ट कढ़ाई में हम तेल डाल के इसमें खड़ा जीरा ऐड करेंगे एक चम्मच के आसपास। और उसके बाद हम यहाँ पे इसमें प्याज और हरी मिर्ची को ऐड करेंगे। तो हरी मिर्च हमने यहाँ पे थोड़ी सी ज़्यादा डाला क्योंकि कम तीखी वाली हरी मिर्च है, तो आप अपने हिसाब से तीखा डालें। तो मिर्ची को हमने डाल के उसके बाद हम इसमें प्याज डालेंगे। प्याज हमने लिया है दो बड़े साइज़ का। तो ये देखिए प्याज डालने के बाद हम इसे चला लेंगे और चलाने के बाद ये देखिए इसे हम इसे कवर करके पकाएँगे प्याज को, ताकि हमारा अच्छे से प्याज और मिर्ची अच्छे से पक जाए। तो देखिए हल्का ये सॉफ्ट हो रहा है प्याज। तो कवर करके हम इसे तीन से चार मिनट पकाएँगे तो ये खुद ब खुद बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा प्याज। तो अब हम यहाँ पे नमक ऐड कर लेंगे इसमें फ्रेंड्स, ताकि ये प्याज जो हमारा और बिल्कुल अच्छे से बिल्कुल गल जाए, ताकि इसका जो थिकनेस होगा बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होगा। हम जो बना रहे हैं आज फ्रेंड्स, इसे इसमें हम ग्रेवी ज़्यादा नहीं रखेंगे, ये लगभग थोड़ी सी ग्रेवी रखेंगे हम इसमें। तो आप चाहे तो ग्रेवी वाले भी बना सकते हैं, लेकिन इसे हमने लगभग सूखी पनीर और मटर की सब्ज़ी बनाया है। तो ये देखिए हमारा प्याज बिल्कुल अच्छे से पक गया है। तब हम यहाँ पे अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे। लहसुन हमने लगभग 10 से 12 कलियाँ लिया है और अदरक जो है लगभग एक इंच के स्क्वायर के टुकड़े में लिया है। उसे डाल के हम इसे दो से तीन मिनट फ्लेम पे भूनेंगे, मीडियम फ्लेम पे।
और अदरक भुनने के बाद हम इसमें टमाटर ऐड कर लेंगे और टमाटर को भी हम इसे पकाएँगे। टमाटर हमने दो मीडियम साइज़ का लिया है। तो टमाटर डालने के बाद हम इसे कवर कर देंगे ताकि हमारा टमाटर जो है सॉफ्ट होकर गल जाए अच्छे से। तो ये देखिए, इसका कलर अब देख रहे होंगे, टमाटर का बिल्कुल चेंज हो रहा है। बहुत ही शानदार तरीके से बनता है। तो मसाले हम ऐड करेंगे फ्रेंड। मसाले में हमने लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और थोड़ी सी सब्ज़ी मसाला, सारे मसाले को हमने लगभग एक एक चम्मच लिया है छोटी चम्मच से। और मसाले डालने के बाद हम इसमें पानी ऐड तो मसाले अच्छे से हमारा भुन जाएगा। तो पानी डालने के बाद हम इसे मिलाएँगे। लगभग मसाले को हम तीन से चार मिनट तक हाई फ्लेम पे यहाँ पे पका लेंगे। तो ये देखिए, हाई फ्लेम पे करने के बाद कुछ इस प्रकार का इसका टेक्सचर आ गया है। तो आपको दिख रहा होगा तेल बिल्कुल अलग हो रहा है मसाले से। तो अब हम यहाँ पे इसमें मटर ऐड करेंगे। मटर हमने फ्रेंड्स लगभग 200 ग्राम के आसपास लिया है। तो ये बड़े वाले मटर लिए हमने, आप चाहे तो देसी मटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये कच्चे मटर हैं बड़े वाले। तो मटर डालने के बाद हम इसे तीन से चार मिनट तक पका लेंगे ताकि मटर भी हमारा अच्छे से पक जाए। और इसे कवर करके पकाएँगे तो जल्दी पक जाएगा। तो ये देखिए हमारा मटर का कलर और मसाले का कलर देखिए कॉम्बिनेशन कितना बढ़िया इसका बनके तैयार हुआ है। तो ये आपको लग रहा होगा कि फाइनली हमारा सारा मसाला बनकर तैयार है। तो इसे भी हम लगभग दो से तीन मिनट और चला लेंगे और तब हम यहाँ पे स्प्रिंग अनियन का इस्तेमाल करेंगे, जिसे सग्गा प्याज बोलते हैं हम लोग। तो थोड़ी सी हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे, इसे थोड़ा सा टेक्सचर टेक्सचर इसका अलग हो जाता है और टेस्ट भी थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है। तो आप चाहे तो इस प्याज के पत्ते को पहले भी डाल सकते हैं। उसके बाद हम थोड़ी सी और पानी ऐड कर लेंगे यहाँ पे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए इसकी जो ग्रेवी का थिकनेस है ये बिल्कुल गाढ़ी बनी है। और अब हम यहाँ पे फाइनली फ्राई पनीर को हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे। आप चाहे तो बगैर फ्राई किए भी यहाँ पे कच्चा भी डाल सकते हैं। तो ये देखिए आपको देखने से लग रहा होगा फ्रेंड्स कि ये हमारा बिल्कुल फाइनली बन के तैयार हो गया है। और थोड़ी सी हम यहाँ पे हरा धनिया से इसे डाल के इसे चला लेंगे।
तो इसका देखिए थिकनेस, हमने ना ही ज़्यादा ग्रेवी रखी है इसमें। तो ये फाइनली हमारा मटर और पनीर की सब्ज़ी बनके, सूखी सब्ज़ी बनके तैयार है। तो हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो ये देखिए इसका टेक्सचर आप देख के अनुमान लगा सकते हैं और देख के भी इसका स्वाद का भी आप अनुमान लगा सकते हैं। तो कैसी लगी है फ्रेंड्स रेसिपी हमें कमेंट करके ज़रूर बताना, और हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तब तक के लिए जय हिंद।
फ्रेंड्स, अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी के बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि इसी तरह की रेसिपी आपको आगे भी मिलती रहे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।